Hello friends, good evening, welcome to Easy Notes for you online study channel. आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, फिर से नया एनालिसिस लेकर आए हैं आपके पास। 29 नवंबर फर्स्ट शिफ्ट, यानी आज मॉर्निंग में जो एग्जाम हुआ था उसमें जो क्वेश्चन आए, कैसे क्वेश्चन आए, पेपर 1 पेपर 2, उसके बारे में थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। यहाँ पे सीधे चलते हैं स्क्रीन पे। यहाँ पर बात करते हैं कि जो डिफिकल्टी लेवल था पेपर 1 वाज मॉडरेट, यानी मॉडरेट लेवल का था पेपर। ना तो बहुत इजी था और ना ही हम कह सकते हैं बहुत टफ था, बट हाँ मॉडरेट लेवल था। बैरियर टू कम्युनिकेशन आया था, सिंपल इंटरेस्ट, कंपाउंड इंटरेस्ट। बाकी अगर हम बात करें हिस्ट्री एनालिसिस की, तो हिस्ट्री में भी जो डिफिकल्टी लेवल था, difficulty level of history was moderate in shift 1 and the paper was balanced. ठीक है, 28 से 30 क्वेश्चन थे from ancient India. Question related to medieval India were difficult. उसके बाद बात करें, there were a good number of match the following type question, यानी मैचिंग आई थी। मैथ असर्शन जो है रीजनिंग का क्वेश्चन था, ठीक है। उसके अलावा गुड एम्फेसाइज, इंस्क्रिप्शन, कॉम्प्रिहेंसिव और 2 आरसी देखी गई पेपर 2 में। The most difficult question were from the topic the emergence of reasoning kingdom, society and culture. उसके बाद बात करें तो 15 क्वेश्चन ऐसे थे जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से थे। Expected number of good attempt, यानी कि पेपर 2 में अगर हम बात करें तो 50 क्वेश्चन आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते थे। हालांकि काफी जो है मॉडरेट लेवल का पेपर था, आपको पढ़ना था काफी कुछ। अब बात करते हैं यहाँ पर हिस्ट्री में, देखिए जो पेपर आज हुआ हिस्ट्री का, उसमें नेगोशिएशन the source में कम से कम 10 क्वेश्चन आए थे। स्टेट और एम्पायर में 15 क्वेश्चन पूछे गए। इमरजेंस ऑफ रीजनल किंगडम से 10 question, medieval India history 10, administration economy 5 question, society culture से 10 क्वेश्चन पूछे गए। हिस्ट्री में मॉडर्न इंडिया हिस्ट्री से 15 क्वेश्चन, कॉलोनियल इकोनॉमी से 5, राइज ऑफ इंडिया नेशनलिज्म से 15, historical method research and methodology से 5 क्वेश्चन पूछे गए। बात करते हैं यहाँ इस तरीके का एक क्वेश्चन देखने में आया, हालांकि क्लियर नहीं था क्योंकि ये मेमोरी बेस्ड है जैसा बच्चों ने बताया है। जो हमारे कैंडिडेट हैं सतवीर, सत्यरंजन, ठीक है, इन्होंने ही ये चीजें बताई हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आज पूछे गए हैं, कुलजिंदर ने बताए हैं। तो यहाँ पर आपको बताते चलते हैं कि किस किस तरीके के क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछे गए थे। डीआई में जो सबसे पहले बात करते हैं, डीआई में कैसा क्वेश्चन था। डीआई में ईयर दिए गए थे जिसमें अपीयरिंग और क्वालिफाइड। डीआई सबसे पहले समझ लो, जहां पर अपीयरिंग कैंडिडेट आपसे पूछा गया और क्वालिफाइड के बारे में। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर मैथ असर्शन में क्वेश्चन आया था, रीजनिंग में मैथ्स के जो क्वेश्चन थे असर्शन रीजनिंग में थे। कम्युनिकेशन से 3 क्वेश्चन थे, वर्बल कम्युनिकेशन। उसके अलावा एक क्वेश्चन था Post independence first education commission for women, उनकी प्रेसिडेंट कौन थी, यानी who was the chairman of national committee for women education. में भी इस तरीके का क्वेश्चन था, बट आप लोग प्लीज कंफर्म कर लीजिएगा क्योंकि ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है और एग्जैक्ट क्वेश्चन आप ही हमें बता सकते हैं जो एग्जाम दे के आए हैं कि ये ऑप्शन उसमें था या नहीं है। बट क्योंकि हमने हिंट लगाया है कि इस तरीके का क्वेश्चन आया होगा, तो अगर दुर्गाबाई देशमुख यहाँ पर इसका आंसर सही होगा अगर चेयरमैन पूछा गया national committee for women education से। फिर HTTP का क्या काम होता है, सतवीर ने यह क्वेश्चन बताया है। तो HTML फाइलों का हाइपरटेक्स्ट, HTML फाइलों में साधारण पाठ के रूप में डेटा होता है, एक भाषा और इसकी सामग्री है। HTML का उपयोग करके लिखे गए किसी भी पार्ट को हाइपरटेक्स्ट किया जा सकता है। 1990 से HTTP world wide web या इंटरनेट की नींव है। कम्युनिकेशन में कंधों को उचकाने से क्या मतलब होता है, यानी कंधों को उठाना या उचकाना या सिकोड़ना, इस तरीके का क्वेश्चन आपको देखने को मिला है। तो अनिर्णय या उदासीनता यहाँ पर कह सकते हैं, यहाँ पर ऑप्शन हो सकता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बात करते हैं, स्वयं प्रभा शोध गंगा, इनसे रिलेटेड आपको एक मैचिंग आई थी, ठीक है, यहाँ पर इससे रिलेटेड मैचिंग आई थी। नेटवर्क से रिलेटेड मैचिंग थी, ICT में व्याप्ति से रिलेटेड क्वेश्चन था, व्याप्ति, ठीक है, व्याप्ति से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया आपका। उसके अलावा मैचिंग थी, जिस तरीके से ये मैचिंग आप देख रहे हैं इसी तरीके से स्वयं प्रभा, स्वयं, ठीक है, इस तरीके की मैचिंग सेम देखी गई है। उसके अलावा यहाँ पर बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर देखिए स्वयं स्वयं प्रभा से रिलेटेड इस तरीके की मैचिंग आई है। NDL से भी क्वेश्चन आया है फ्रेंड्स, NDL से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है यहाँ पे। उसके अलावा हम बात करें तो यहाँ पर जैसा कि सत्यरंजन ने, सतवीर ने, कुलजिंदर वगैरह सबने बताया है जिन्होंने आज history का एग्जाम दिया shift 1 में, इन्वायरमेंटल एक्ट से क्वेश्चन आया था। अब क्वेश्चन एग्जैक्टली क्या था ये तो क्वेश्चन पेपर को देखने के बाद पता चलेगा, बट जैसा कि अभी तक देखने में पैटर्न आ रहा है कि एक्ट वाइज यानी जैसा जैसा आपका लागू हुआ है उसके अकॉर्डिंग आपसे सीक्वेंस पूछा गया होगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ पर एक क्वेश्चन इस तरीके का बताया जा रहा है कि न्याय दर्शन, सांख्य, मीमांसा की मैचिंग आई थी। कैसी मैचिंग हो सकती है जैसी ये आपको दी गई है, ठीक है, इस तरीके की मैचिंग आपको हो सकता है देखने को मिली हो। एग्जैक्ट आपको फाइनल आपका जो क्वेश्चन पेपर आएगा उसमें। उसके बाद बात करते हैं SDG और MDG, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट और मिलेनियम डेवलपमेंट गोल से कोई भी क्वेश्चन नहीं था।
टीचिंग एंड रिसर्च एप्टीट्यूड से कम क्वेश्चंस थे। सबसे ज्यादा क्वेश्चन की बात करें तो कौन से सेक्शन से था, वो था कम्युनिकेशन से। ठीक है, सबसे ज्यादा कम्युनिकेशन यूनिट से आज क्वेश्चन आए हैं। हार्ड था, हार्ड नहीं था, इजी भी नहीं था, मॉडरेट लगा। ठीक है, डीआई इजी आया था जो आप सॉल्व कर सकते थे। एक क्वेश्चन था एसिडिक रेन में कितने परसेंट कौन सी गैस होती है, ऐसे करके एक क्वेश्चन था। तो अगर आपने यहाँ पर इसमें से आपको ऑप्शन समझ में आ रहा होगा जिसको जिन्होंने एग्जाम दिया, प्रदूषकों में H2NOx और इस तरीके का क्वेश्चन देखने को मिला है कि एसिडिक रेन में कितने परसेंट गैस होती है, तो उसको एक बार पढ़ के बताना कि एक्चुअली में क्या क्वेश्चन था। मॉडर्न एरा से एक मीडिया का क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें Instagram भी ऑप्शन था। एक क्वेश्चन था कि 6 से 5 वर्तमान आयु का अनुपात है, वर्तमान में आयु 44 है और उनका अनुपात 6-5 है, तो 4 वर्ष बाद उनका अनुपात क्या होगा। तो यहाँ पर जो बच्चों ने आंसर बताया 7-6। उसके अलावा बात करें फैलेसी से 3 क्वेश्चन थे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, ध्यान से सुनिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से क्वेश्चंस आ रहे हैं। एक क्वेश्चन इस तरीके का आया है न्याय फिलोसॉफी से, जहां तात्पर्य, सन्निधि, योग्यता इस तरीके का सीक्वेंस में आया है या इस तरीके से क्वेश्चन आया है, बट इनसे ही आया है। ठीक है, इसी के आधार पर ही क्वेश्चन दिया गया था। सीरीज दी गई थी, नंबर सीरीज, उसमें क्या आएगा, तो 72 इसका आंसर था। एक क्वेश्चन था डीआई ट्रेन वाला, जिसमें कि फोर्थ ट्रेन का डिस्टेंस रिजर्वेशन क्या है, एवरेज मिनिमम, मतलब असर्शन रीजन में ये वाला क्वेश्चन दिया गया था। आरसी भी बात करें तो 3 आरसी पूछी गई हैं, एक पेपर 1 और 2 पेपर 2 में, जो कि डिफिकल्ट थी। ठीक है, जो कि डिफिकल्ट थी। Highest question from communication unit. अब बात करते हैं, एक क्वेश्चन फिशिंग से आया था। फिशिंग से एक क्वेश्चन आया था कि फिशिंग क्या होती है, तो इसमें से अगर आपको आंसर पता हो, जिन्होंने भी आज history का एग्जाम दिया है वो इस चीज को प्लीज कंफर्म जरूर कर दीजिएगा कमेंट में कि एक्चुअल में क्या क्वेश्चन था। ठीक है, हम उससे रिलेटेड हिंट से एक क्वेश्चन बना रहे हैं। Phishing is a category of social engineering attack that is used to steal user data. May be example of different type of phishing acts पूछे गए होंगे, अटैक पूछे गए होंगे। एक क्वेश्चन आया इंटरपर्सनल इंट्रापर्सनल कम्युनिकेशन से कि क्या होता है, मे बी डिफरेंस पूछा गया होगा, या फिर क्या चीज है ये गैर या मौखिक और गैर मौखिक संदेशों के माध्यम से दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच संचार को पारस्परिक संचार कहा गया।
अंतर्वैयक्तिक संचार स्वयं के साथ संचार है, इसमें केवल एक व्यक्ति शामिल होता है। इंट्रापर्सनल में एक व्यक्ति की आंतरिक इंद्रियां शामिल होती हैं। स्वयं स्वयं प्रभा इनकी मैचिंग पूछी गई थी। NDL से नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी से भी एक क्वेश्चन था, नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी में भी इसका फुल फॉर्म हो सकता है पूछा गया हो। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18। इसमें यह पूछा गया कि यदि एक व्यक्ति दूसरे को पत्र लिखता है तो यह किस प्रकार का कम्युनिकेशन था। तो वहां पर अगर आपका आंसर वहां पर फॉर्मल लेटर था तो वही सही होगा। WWW internet से क्वेश्चन एक आया था। उसके अलावा NEP 2020 से भी क्वेश्चन आपसे पूछा गया, ठीक है। NEP 2020 से भी क्वेश्चन आया था। व्याप्ति से क्वेश्चन था। नेटवर्किंग का आपसे क्वेश्चन पूछा गया जहां पर मैचिंग आई थी। वर्बल नॉन वर्बल से क्वेश्चन आया, ठीक है। नॉन वर्बल वर्बल जो कम्युनिकेशन है वो क्या होता है, तो ये सब चीजें आज के क्वेश्चन पेपर में आई थी। वर्बल क्या है, नॉन वर्बल क्या है। और अगर हम बात करें तो DI जो थी वो मॉडरेट लेवल की थी, यानी कि बहुत ऐसा नहीं था कि बहुत ज्यादा टफ थी, ठीक है, मॉडरेट थी, लेंथी क्वेश्चन था। RC difficult सुनने में आ रही है कि RC difficult थी। तो ओवरऑल जो आज का पेपर था वो था मॉडरेट लेवल का, मॉडरेट लेवल का पेपर था। जैसा कि अभी हमने आपको बता भी दिया किस तरीके के 20 क्वेश्चंस क्या पूछा गया। एक बार आप लोग ये PDF देख लीजिएगा, ये मैं आपको वेबसाइट पर अपलोड कर दूंगी, साथ ही आपको Telegram पर भी मिल जाएगी ये PDF। तो मुझे एक बार आप लोग कंफर्म करके बता दीजिएगा कि एग्जैक्टली क्या क्वेश्चन था, क्योंकि हम यहाँ पर मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं जो आज के क्वेश्चन पेपर से मिलते जुलते क्वेश्चन है या जो पूछे गए हैं, ठीक है। तो थोड़ा आप लोग भी देख लीजिएगा कौन कौन से एग्जैक्टली क्वेश्चन आए हैं। और कोई भी क्वेश्चन होता है अब हमें Telegram पर बात कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। तो ये PDF के लिए प्लीज आप लोग Telegram ज्वाइन कर लीजिए। बाकी जैसे भी क्वेश्चंस पता लगते जाएंगे हम आपको अवेयर करेंगे इस चीज के लिए। तो I hope ये जो एनालिसिस है आपके लिए थोड़ा बहुत फ्रूटफुल रहा होगा, क्योंकि थोड़ा हिंट हो जाता है इनसे कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आए थे। और अगर आप चाहते हैं हमारे साथ UGC net की तैयारी करना तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्वाइन कर लीजिए और Telegram में जुड़ जाइए, क्योंकि Telegram पे जितनी भी लाइव क्लासेस होती हैं सबकी फ्री PDF आपको अवेलेबल होती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखें और वीडियो को जाते जाते प्लीज एक लाइक कर दीजिएगा और हो सके तो शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन पेपर जैसा कि आपको बताया मॉडरेट लेवल का था। क्या क्वेश्चन थे, 20 क्वेश्चंस हमने आपको बता दिए विद आंसर। कोशिश करी हमने, मेमोरी बेस्ड ये क्वेश्चंस था, ठीक है। तो जिसको भी कंफर्म पता हो कि एग्जैक्टली क्या आया था तो प्लीज हमें कमेंट कर सकता है, Telegram पे हमें बता सकते हैं। Thanks for watching.